West Bengal चुनाव नहीं हो गया, पता नहीं किस तरह का चुनाव था कि अभी तक नेशनल न्यूज बना हुआ है, हर सुर्खियों में बना हुआ है। और आज suvendu adhikari, वही suvendu adhikari जिन्होंने बीजेपी ने लीडर ऑफ ऑपोजिशन बनाया है West Bengal में, जिनकी कांटे की टक्कर हुई थी Mamata Baneerjee के साथ, जिन्होंने Mamata Baneerjee को इंडिविजुअल चुनाव में हराया उस प्रदेश में जहां पे Mamata Baneerjee ने एक क्लीन भारी विक्ट्री ली, वो suvendu adhikari आज दिल्ली आए और बहुत महत्वपूर्ण लोगों से मिले और जो बात की वो बहुत महत्वपूर्ण आ रही है। वो आए आज, पहले आप देखिए, अगर आप पहली बार ही जुड़ रहे हैं तो आप चैनल को Subscribe कर लीजिए, हम लाइव करेंगे और जुड़ते रहेंगे और आपके सवाल ले लूंगा मैं अंत में जो आप सवाल पूछेंगे। पहले वो आए और आके वो मिलते हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री से। ये देखिए, met leader of opposition West Bengal, वो पहले आके मिलते हैं प्रधानमंत्री से, जबकि अभी दो तीन नाम West Bengal के बड़े और चल रहे हैं, मुकुल रॉय जी, दिलीप घोष जी, उस पे भी आता हूं। पहले इधर मिले, ठीक है, उसके बाद होम मिनिस्टर से मिले, Amit Shah जी से मिले। चर्चा क्या हुई पोस्ट पोल और 45 मिनट्स मिले प्रधानमंत्री से। 45 मिनट्स मिलना एक लंबा समय होता है, तो अच्छा खासा लंबे समय के लिए मिले। 45 मिनट में इस लेवल पे सारी बात हो जाती है। औपचारिक वे में तो उन्होंने यही कहा, गाइडेंस ली West Bengal के लिए, पर जो बाहर मीडिया में बातें भी आ रही हैं और समझ आ रही हैं कि काफ़ी जो इलेक्शन के बाद हिंसा हुई उस पर भी डिस्कशन हुआ। इधर एक चीज़ होती है, उसके बाद उधर दूसरी तरफ क्या होता है, मुकुल रॉय जो Mamata Baneerjee के राइट हैंड मैन थे एक टाइम पे, उनको कुछ दिन पहले मिलने अभिषेक बनर्जी जाते हैं। वो एक चर्चा शुरू हो गई है कि क्या मुकुल रॉय को मोदी सरकार कैबिनेट में जगह देगी, या एक चर्चा ये है कि मुकुल रॉय वापस West Bengal में टीएमसी के पास जा रहे हैं। दोनों चर्चा का विषय है, बहुत इंपॉर्टेंट बड़ा विषय है। कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री की उनसे फोन पे बात भी हुई थी। ये एक दूसरा विषय है। तीसरा विषय ये भी है कि वो आज होम मिनिस्टर से भी आके मिले। अगर वायलेंस की बात करी है तो home minister is the right person to meet, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर सब्जेक्ट हो जाएगा। वैसे legally law and order state subject होता है, बट एनीवेज ये देखिए, Met the honourable home minister, उनकी बहुत चर्चा की, उनकी आशीर्वाद लिया और उन्होंने कहा कि एज अ, ये इंपॉर्टेंट बात है, he was and will be there always for Bengal. ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है कि ये जो चर्चाओं का दौर हो रहा है इसमें कौन नेता मिल रहे हैं, कौन नहीं मिल रहे, और बहुत केयरफुली बीजेपी क्वाइट, राष्ट्रपति शासन पे अब आ रहे हैं वो बाद में बात कर लेते हैं, क्वाइट केयरफुली वो किनको मिल रहे हैं और कौन क्लियरली अब West Bengal में बीजेपी का फेस बन रहा है। काफी क्लियरली वो West Bengal में बीजेपी का फेस बन चुके हैं। तीन मेरे ख्याल से प्रमुख चेहरे थे, मुकुल रॉय, घोष साहब और ये। मुझे लगता है ये काफी हद तक सबसे प्रोमिनेंट चेहरा बन रहे हैं, बाकी तो कैबिनेट में पता चल जाए। दूसरा आपका सवाल, जो कोर्ट हेयरिंग चल रही है टीएमसी लीडर की बेल की, वो हेयरिंग जो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बैठा है अब रोज सुर्खियों में नहीं है क्योंकि लीडर्स बेल पे हैं, पर जो बड़े क्वेश्चंस थे, संवैधानिक क्वेश्चंस थे, वो अभी भी डिस्कस हो रहे हैं कोर्ट के अंदर, जो बड़े संवैधानिक क्वेश्चंस हैं, और उनका जो जजमेंट आएगी संवैधानिक चीजों पे उसका असर होगा, कॉन्स्टिट्यूशनल चीजों पे उसका असर होगा, तो वो चल रहा है। एक और बात करो, वो बहुत जरूरी बात है। राम राम भैया, राम राम आप सबको। और I hope सब कोविड थोड़ा थोड़ा खुल गया है, लॉकडाउन दिल्ली में, आप भी ध्यान रखिए, धीरे धीरे बाहर निकलिए और सेफ रहिए। और आपके भी प्रदेशों में खुलना शुरू हो गया है, तो आप थोड़ा ध्यान रखते हुए बाहर निकलिए। जो भी काम पे ज़रूरी जाना है, ज़रूरी काम नहीं हो तो घर पे बैठिए। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, उधर Mamata Baneerjee का क्या चल रहा है। बहुत सारे नेता बीजेपी जो टीएमसी छोड़ के बीजेपी आए थे वो वापस जाना भी चाह रहे हैं, ये भी एक सच है। और आज राकेश टिकैत जाके Mamata Baneerjee को मिले, तो मैंने कहा ये West Bengal में तीन चार चीजें अलग अलग चल रही हैं। एक, बीजेपी का नेता कौन बनेगा सबसे बड़ा। दूसरा, जो बहुत दुखद वायलेंस की रिपोर्ट्स हैं उस पे क्या होगा, क्या बीजेपी सीरियसली एक्शन लेगी, नहीं लेगी, क्या सच है, क्या बीजेपी सच का कहाँ पहुंचाएगी लीगली, वो चल रहा है। तीसरा, वहां पे ये चलना शुरू हो गया है कि Mamata Baneerjee की तैयारी ऐसी शुरू हो गई है कि वो ऑपोजिशन से बात करके अपने आप को prime ministerial candidate of opposition बनाने की प्रोसेस शुरू कर दी है। उस पर एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा।
और उस पर आपको डिस्कस करूंगा। हर हर महादेव, आज सारे ओके, हर हर महादेव, जय श्री राम, सब अच्छी बात है कि हम जब जुड़ते हैं तो हम ऐसे बात शुरू करते हैं। Mamata Banerjee is the biggest face of, वो उस तरफ जा रही हैं। तो तीन अलग अलग चीज़ें हो रही हैं। कुछ लोग पूछते हैं प्रेसिडेंट्स रूल का, कुछ लोग कहते हैं ममता बनर्जी पीएम का चेहरा बन रही हैं, और कुछ लोग कहते हैं बीजेपी में West Bengal में अंदरूनी क्या हो रहा है। ये तीनों अलग अलग चीज़ें हैं और तीनों एक साथ हो रही हैं, तीनों एक साथ हो रही हैं। तो देखते हैं ये तीनों में से क्या चीज़ की तरफ हम आगे बढ़ते हैं, वो डिस्कस करेंगे और जो भी आएगा आपसे आके डिस्कस ज़रूर करूंगा। एक को दो क्वेश्चन ले लेता हूँ, लाइव है तो आप पूछ लीजिए। बीजेपी कार्यकर्ताज are feeling hopeless in Bengal and BJP needs to gain confidence. बिल्कुल सही है, मैंने तो ये बात इतनी बारी स्पष्ट बोल चुकी हूँ। मैंने तो ऐसे बोली ये बात, मेरी बात सुनिए जो मैं बोलता हूँ। अगर आप कहते हैं कि ये वायलेंस हुई है, देश की बीजेपी लीडरशिप से ज़्यादा तो ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन किसी के पास नहीं होगी। आप अगर आपके members of parliament West Bengal से आके बोलते हैं, आप मैं बोलते हैं चलो इग्नोर कर देते हैं, हम बोलते हैं नहीं बोलते, हमारे पास तो, मैं तो West Bengal में नहीं हूँ, मैं तो जानकारी सुनी सुनाई दे सकता हूँ, आप सुनी सुनाई दे सकते हैं अगर West Bengal से नहीं है। अगर आपके एमपीज ट्वीट कर रहे हैं कि वायलेंस हो रहा है, तो आप क्या एक्शन ले रहे हैं, ये आपकी जिम्मेवारी है। अगर आप एक्शन नहीं लेते हैं तो ये आपकी जिम्मेवारी है। तो कार्यकर्ता तो इस बात को जज करेगा, ज़रूर करेगा, क्यों नहीं करेगा, ये आपकी जिम्मेवारी है। और अगर बीजेपी नहीं कार्यकर्ता का साथ देती और नहीं जो करना चाहिए, सिर्फ औपचारिक बात नहीं, प्रैक्टिकल ऑन ग्राउंड चीज़ करती नहीं है। जैसे एक सिंपल सी बात है, गवर्नर साहब रोज़ बोलते हैं, ट्वीट करते हैं। मेरा एक सीधा सवाल है, अगर लीगल बात करें, आपके पास शक्ति है लॉ एंड ऑर्डर की रिपोर्ट भेजने की भारत सरकार को, आप वो रिपोर्ट भेज रहे हैं? भारत सरकार के पास शक्ति है आपसे लॉ एंड ऑर्डर की रिपोर्ट मंगवाने की, क्या वो हो रहा है? संविधान में प्रोविजंस हैं, 356 की बात नहीं कर रहा, आर्टिकल 355 आप, अब तक आप उसके बारे में बहुत सुन चुके होंगे। तो लीगली क्या हो रहा है, वो लीगली बात है, सिंपल लीगल करना चाहिए। अगर आप नहीं कर रहे तो वो जनता जज करती है, जनता सबको जज करती है। हाँ जी सर, क्या आ, सरकार बर्खास्त करने के लिए चुन, हाँ, अगर आप, अगर किसी कोई राष्ट्रपति शासन लगता है, लीगल क्वेश्चन आता हूँ, राष्ट्रपति West Bengal छोड़ो कहीं पे भी लग जाता है, तो आप छः महीने तक लगा सकते हैं। उसके बाद डिपेंड करता है क्या हुआ है। अगर कोई पार्टी अपनी, कई बार इसलिए लगता है कोई पार्टी मेजॉरिटी प्रूव नहीं कर पाती, फिर आप मेजॉरिटी प्रूव करते हो, आपकी सरकार बन जाती है। क्या आप असेंबली भंग कर रहे हो, वो भंग सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज होगा। पहली बात तो राष्ट्रपति शासन ही सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज होगा। तो वो सारे बहुत टेक्निकल लीगल बातें बन जाएंगी, कॉन्स्टिट्यूशनल बातें बन जाएंगी कि राष्ट्रपति शासन पे सुप्रीम कोर्ट की बहुत क्लियर जजमेंट्स भी हैं, तो वो सब देखना पड़ेगा। पर ये सब का पहला स्टेप क्या होता है? गवर्नर की रिपोर्ट, क्योंकि हम यहाँ लॉ एंड ऑर्डर की बात कर रहे हैं, नंबर्स की बात नहीं कर रहे कि संख्या है सरकार बनाने की नहीं है। बात साफ है, Mamata Baneerjee क्लियर विक्ट्री जीती है, क्लियर विक्ट्री जीती है, तो वो गवर्नर और बात है। तो इसलिए अगर आप सवाल पूछते हैं उस पर, वो तो फिर लीगल चीज लीगली ही होगी। लीगल चीज बिना लीगल प्रोसेस के, और ये लीगल प्रोसेस आपका नहीं है, ये हाईएस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटीज का लीगल प्रोसेस है, उससे होगी। ओके, और आगे देखिए, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट बात है, Mamata Baneerjee क्या चेहरा बन रही हैं। जैसे मैंने कहा संडे को वीडियो करूंगा, या ये करूंगा अखिलेश मायावती क्या कर रहे हैं यूपी में, या ये करूंगा Mamata Baneerjee कैसे चेहरा बन रही हैं। तो आप Subscribe करके हिंदी वाले पे पाँच बजे संडे को, आपको क्या बेहतर है कि ये डिस्कस करना कि अखिलेश यादव, मायावती, ऑपोजिशन, विपक्ष कैसे यूपी चुनाव लड़ रहा है, क्या तैयारी कर रहा है, क्या स्ट्रेटेजी लग रही है, वो पे वीडियो बनाऊं तो कमेंट में डाल दीजिए। या Mamata Baneerjee क्या स्टेप्स ले रही हैं। राकेश टिकैत किसान एजिटेशन से वो West Bengal पहुंचे हुए हैं, और West Bengal में किसान आंदोलन मुद्दा नहीं था, तो वो क्या अपने आप को क्या समर्थन दे रही हैं किसानों को, बहुत बड़ी पॉलिटिक्स है, तो वो कैसे अपने आप को विपक्ष का चेहरा बना रही हैं वो डिस्कस करूंगा। आपको जो चाहिए Subscribe करके संडे पांच बजे जुड़िएगा, आपके सवाल भी लूंगा। Take care, good night, sweet dreams.